Good morning everyone. Today is fourteen of October और डे है वेंसडे। कल जो है आपका कंप्यूटर का थर्ड चैप्टर का टेस्ट हुआ था, mcqs टेस्ट हुआ था गूगल फॉर्म पर, ठीक है। तो चलिए उसको डिस्कस करते हैं और थर्ड चैप्टर से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और बनते हैं उनको भी इसी वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखें। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखा था Unity Public Senior Secondary School Rewalsar. Five question थे और टेन मार्क्स टेन मार्क्स के थे, मतलब कि एक क्वेश्चन जो वो टू मार्क्स का था, ठीक है। तो सबसे पहले जो आपको यहाँ पे नेम डालना था तो नेम यहाँ पे मैंने डाल दिया है, रोल नंबर डालने की ज़रूरत नहीं थी। तो फर्स्ट क्वेश्चन इसने पूछा था how many alphabet key on the keyboard, ठीक है। ये बोल रहा है कि अल्फ़ाबेट की जो वो कितनी होती है कीबोर्ड में, ठीक है। तो अल्फ़ाबेट कीज़ का आपको पता है, सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि टोटल कीज़ कितनी होती है। तो टोटल कीज़ होती है वन जीरो फोर, ठीक है। कई कीबोर्ड में जो वो ज़्यादा भी होती है, लेकिन आपने जो वो इतना याद रखना है कि वन जीरो फोर या वन जीरो फाइव के आसपास जो वो होती है। अगर आपसे डायरेक्ट पूछा जाए कोई क्वेश्चन की एक ही आंसर दीजिए तो वन जीरो फोर ही आपका आंसर होना चाहिए कि वन जीरो फोर जो वो टोटल की कीज़ होती है, ठीक है। जो कीबोर्ड्स पर जो बटन होते हैं उनको जो वो कीज़ बोलना है, बटन नहीं आपने बोलना है, ठीक है। तो अल्फ़ाबेट कितने होते हैं, जितनी उतनी ही जो कीज़ होगी, ठीक है। तो अल्फ़ाबेट होते हैं ट्वेंटी सिक्स, तो ट्वेंटी सिक्स ही इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सिक्स इसका जो वो सही आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, how many numbers keys on the keyboard, ठीक है। ये पूछा है कि नंबर कीज़ कितनी होती है कीबोर्ड में। तो नंबर कीज़ देखिए, पहले तो नंबर के बारे में आपको पता होना चाहिए नंबर्स क्या होते हैं, ठीक है। नंबर्स जो है वो जीरो से स्टार्ट करते हैं, zero one two three four five six और सेवन एट फिर नाइन होता है, ठीक है। ये जो है वो नंबर्स कीबोर्ड पर होते हैं, ठीक है। तो काउंट करते हैं कितनी नंबर कीज़ होगी, वन से लेकर नाइन तक तो नाइन ही हुई, तो जीरो होगी एक वाली एक टेन, ठीक है। तो टोटल जो है वो कितनी होगी, टेन होगी, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा टेन। कीज़ जो होती है नंबर्स कीज़। अगर आपसे पूछा जाए कि फंक्शन कीज़ कितनी होती है, फंक्शन कीज़ होती है ट्वेल्व। तो फंक्शन कीज़ के बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, फंक्शन कीज़ होती है ट्वेल्व, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व तक, ठीक है। ये होगी हमारी फंक्शन की, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा था the small buttons on the keyboards are called, ठीक है। इसके बारे में मैंने पहले ही आपको बता दिया कि जो छोटे छोटे बटन्स होते हैं उनको जो वो कीज़ ही बोलते हैं, ठीक है। बटन नहीं बोलना है आपने, कीज़ बोलना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कीज़, ठीक है। The longest key on the keyboard, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी कीज़ कौन सी होती है, तो वो होती है स्पेस बार की, ठीक है, स्पेस बार की। आ, इसका यूज़ कैसे होता है, इसका यूज़ मैं आपको बताता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे जो वो ये जो कीबोर्ड लिखा है, जैसे मैंने कीबोर्ड टाइप किया तो इसके और इसके बीच में, कीबोर्ड और इसके बीच में थोड़ा सा स्पेस आपको दिख रहा होगा। तो इस स्पेस को देने के लिए जो वो किसका यूज़ किया जाएगा, स्पेस बार की का। और वो ही सबसे लंबी कीज़ होती है, सबसे लॉन्गेस्ट कीज़ होती है, की होती है, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन था हमारा numbers keys on the keyboard are present at dash places, ठीक है। बहुत से बच्चों ने इस क्वेश्चन का जवाब जो है वो गलत दिया है, थ्री प्लेसेस पर कर दिया है, ठीक है। तो इसको आप लोग समझिए, जो कीबोर्ड है उसको आपने अगर ध्यान से देखा होगा तो उसमें जो वो नंबर कीज जो वो कितने टाइम्स होती है, मतलब कितनी बार होती है, ठीक है। तो ये हमारा जो मान लो कीबोर्ड है, ठीक है। सबसे पहले तो नंबर्स कीज जैसे यहाँ पर होगी वन टू थ्री ऐसे होगी आगे तक, ठीक है, जीरो भी होगा लास्ट में, ठीक है, नाइन के बाद जीरो होता है। लेकिन इस साइड भी जो वो अगर आपने देखा होगा तो नंबर्स कीज इस साइड भी होती है, ठीक है। जैसे वन टू थ्री ऐसे जो वो इस साइड भी नंबर कीज होती है जीरो से लेकर नाइन तक, ठीक है। तो आपने बोला है एक तो यहाँ पे होती है, एक तो यहाँ पे, कितनी होगी, टू टाइम्स होगी, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे, इसका आंसर हो जाएगा टू, ठीक है। तो और इम्पोर्टेंट पॉइंट के बारे में बात करते हैं। A keyboard is an important part, आपको पता है कि कीबोर्ड जो है वो इंपॉर्टेंट पार्ट है कंप्यूटर का, क्योंकि उससे जो वो टाइप किया जाएगा, जितने भी वर्ड्स है वो टाइप किए जाएंगे कीबोर्ड से, ठीक है। तो कीबोर्ड पर जो वो नंबर कीज़ होगी, अल्फ़ाबेट कीज़ होगी, इसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो ट्वेंटी सिक्स जो वो अल्फ़ाबेट की होगी और कीबोर्ड के जो बटन होंगे उसको जो वो कीज़ बोला जाएगा। एक हमने स्पेशल कीज़ के बारे में बात की, स्पेस बार की, ठीक है। तो स्पेस बार कीज़ के बारे में हमने बात की। स्पेस बार की एक होती है जिससे कि स्पेस दिया जाता है और सबसे लॉन्गेस्ट होती है। एक होती है एंटर की, ठीक है। एंटर की का मतलब होता है नेक्स्ट लाइन में जाने के लिए। जैसे मान लो आप यहाँ पे लिख रहे हो, आपने एंटर दबा दिया तो नेक्स्ट लाइन में आप लोग चले जाओगे, ठीक है। तो एंटर की का यूज़, ये भी एंटर की भी एक स्पेशल कीज़ है। नेक्स्ट आती है कैप्स लॉक की। कैप्स लॉक की का यूज़ हम लोग करते हैं, जैसे कि मान लो फर्स्ट लेटर यहाँ तो स्मॉल में ही लिखा है, यहाँ पे कैपिटल में होना चाहिए, तो, तो फर्स्ट लेटर जो है वो हमने जो है वो कैपिटल में लिखना होता है, तो कैप्स लॉक की को ऑन कर देते हैं, ठीक है। कैप्स लॉक की को ऑफ करेंगे तो स्मॉल में ही, स्मॉल कैपिटल, स्मॉल लेटर में ही लिखा जाएगा, लिखेगा वो, ठीक है। तो कैप्स लॉक की का यूज़ हो गया कैपिटल और स्मॉल लिखने के लिए, ठीक है। और बैक स्पेस की का यूज़ क्या होता है, ठीक है, बैक स्पेस की का यूज़ क्या होता है, तो बैक स्पेस की की का यूज़ होता है जैसे कि इरेज करने के लिए, ठीक है। जैसे कि मान लो आप यहाँ तक लिख रहे हो, एट तक लिखा आपने, जो वो यहाँ से इरेज करना है तो बैक स्पेस दबाएंगे ऐसे, ठीक है, क्लिक करेंगे उसके ऊपर और ये पीछे को इरेज होता जाएगा, ठीक है। एक होती है इसके एरो की भी होती है, ठीक है। तो एरो की के बारे में भी आपको बताना चाहिए, कीबोर्ड पर ही ऐसे मेंशन होती है एरो की, ऐसे ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, मतलब कि फोर डायरेक्शन में, लेफ्ट राइट अप डाउन बोलते हैं इसको, ठीक है। ये होगी लेफ्ट वाली, ये होगी राइट और ये होगी अप और ये होगी डाउन वाली, ठीक है। तो एरो की अगर पूछा जाए कि कितने डायरेक्शन में होती है, फोर डायरेक्शन में होती है, ठीक है। तो एरो की कितनी होती है तो आपसे पूछा जाए तो आपने बोला है फोर एरो कीज होती है, ठीक है। फिर जो है वो इम्पोर्टेंट इसके बारे में और क्या था चैप्टर में, हाँ ठीक है, तो बैक स्पेस की, हाँ एक इंपॉर्टेंट पॉइंट था यहाँ पे, हमने पढ़ा बैक स्पेस की के बारे में, ठीक है। बैक स्पेस की जो वो इरेज करती है, तो इरेज जो वो किस साइड से करती है, तो लेफ्ट साइड से, ठीक है, लेफ्ट साइड को करती है। जैसे मान लो यहाँ से हम लोग टाइप कर रहा हूँ मैं, ठीक है, तो लेफ्ट साइड को जो वो ये इरेज करना शुरू, ऐसा नहीं कि यहाँ पे आपने जो वो कर्सर को रखा, ठीक है, जैसे मान लो यहाँ पे जैसे ए जो वो मान लो टाइप किया हुआ है, ठीक है, मैंने जो वो कर्सर को यहाँ पे रखा, ठीक है, तो आपने इसके बाद जो वो बैक स्पेस की को दबाना शुरू किया, तो ये जो वो लेफ्ट साइड को जो वो इरेज करना शुरू करेगी। ऐसा नहीं है कि इसके आगे को इरेज करेगी, नहीं, इस, इस साइड को, ठीक है, इस साइड को जो वो इरेज करना शुरू करेगी, ठीक है। तो लेफ्ट साइड, तो बैक स्पेस की erase character on the left side of the cursor, ठीक है, कर्सर के लेफ्ट साइड को। और लॉन्गेस्ट की आपको बताया कि स्पेस बार की है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि टू स्पेशल की इसके बारे में बताइए, तो एक स्पेस, स्पेस बार की होगी, एक होगी एंटर की, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि कीबोर्ड को किसने जो वो इन्वेंट किया था, किसने जो वो इसकी सबसे पहले जो वो बनाया था, ठीक है, तो इसका आंसर भी आपको बताना चाहिए। ये भी आपकी एक्सरसाइज में ही एक क्वेश्चन है, क्रिस्टोफर सोल्स जो वो इसका आंसर हो जाएगा। क्रिस्टोफर सोल्स ने जो वो कीबोर्ड को इन्वेंट किया था, कीबोर्ड को बनाया था, ठीक है। देखिए यहाँ पे इन्वेंट और डिस्कवर की, डिस्कवर के बारे में आपको बताना चाहिए। डिस्कवर मतलब कि जो पहले से ही है उसको जो वो डिस्कवर करना, उसको खोजना, ठीक है। लेकिन इन्वेंट का मतलब होता है जो पहले से ना हो, कोई नई चीज़ बनाना, ठीक है। तो कोई नई चीज़ बनाई, कीबोर्ड को इन्वेंट किया, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा क्रिस्टोफर सोल्स ने जो इन्वेंट किया था कीबोर्ड, जो कि पहले नहीं था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि give space between word, space word के बीच में स्पेस देने के लिए जो वो कौन सी कीज़ होती है, तो स्पेस बार कीज़ होती है, ठीक है। तो I hope कि आप यहाँ पर समझ गए होंगे। ये जो वो पूरी एक्सरसाइज का रिवीजन हो गया एक बार फिर से, ठीक है। ओके, तो मैं यहाँ पे सबमिट करने जा रहा हूँ। तो जैसे ही मैंने यहाँ पे सबमिट किया, तो चलिए देखते हैं यहाँ पे। अच्छा, डेटा जो है वो ऑफ है, डेटा मैंने ऑन कर दिया। फिर जो है मैं फिर से सबमिट करता हूँ, ठीक है। यहाँ पे मैं फिर से, अच्छा सॉरी, यहाँ पे फिर से जो वो चला गया, चलिए कोई बात नहीं। सबमिट करने पर भी टेन ओवर टेन मार्क्स आएंगे, ठीक है, क्योंकि सभी क्वेश्चन जो वो सही है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। इतना आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिए, अगर कोई डाउट्स हो तो पूछिए। अब आप करेंगे नेक्स्ट फोर्थ चैप्टर को रीड करेंगे, ठीक है। दो तीन दिन बाद, तीन या चार दिन बाद जो आपका इस चैप्टर का भी टेस्ट होगा, MCQs test. Okay, thank you.